ये बात शायद 2002 के आसपास की होगी। उस समय मैं मंत्री था और दक्षिण भारत के दौरे पर गया हुआ था। तब विकोटा करके आंध्रा में एक स्थान है जहाँ नई बडेर बन रही थी। बेंगलोर से वहाँ कार में गए। जो शोभा यात्रा थी वो वहाँ के तत्कालीन अध्यक्ष लाबूराम जी, जिनका घर विकोटा के इस कोने पर था और बडेर उस कोने पर। विकोटा करीब करीब पूरा सड़क पर ही बसा हुआ है, मुस्लिम बस्ती ज़्यादा है। शोभा यात्रा उनके घर से शुरू हुई। करीब करीब पचास से साठ महिलाएँ कलश लिए हुए उस शोभा यात्रा में शामिल हुई। एक किलोमीटर शोभा यात्रा चली होगी और एक माता ने का सिर हिलना शुरू हुआ। उसको देख के दूसरी, तीसरी और दस पंद्रह मिनट में यह स्थिति हो गई कि करीब करीब सभी के माथे जोर जोर से हिलने शुरू हुए। कोई महिला इधर भाग रही है, कोई महिला उधर भाग रही है और कोई इसको पकड़ रहा है। मैं भी कार में था, बग्गी में। लोगों के लिए एक तमाशा हो गया। मेरे को तो कोई देखे नहीं और महिलाओं को ही इधर उधर सब भीड़ इकट्ठी हो गई दोनों तरफ सड़क के, और इनका एक तमाशा देखने को मिला किस तरह से माता जी प्रार्थना करते रहे और वो शोभा यात्रा पूरी हुई। ऐसा ये पहली बार ही नहीं हुआ, पर इतने सारे माथे हिले ये पहली बार ही हुआ। बाकी तो दो चार दस जगह कहीं न कहीं किसी को कोई भाव महिला को आ ही जाता है। मैं उसके बाद प्रोग्राम समाप्त करके जयपुर आया। डॉक्टरों के साथ कोई नॉर्मल कोई मीटिंग रखी हुई थी, कुछ लोग आने वाले थे। तब तक मैंने डॉक्टरों से ये सवाल पूछा, मैंने कहा ये इस तरह से जो सिर हिलता है इसका क्या कारण है? और फिर उनको वो बोलना शुरू हो जाती हैं, माता जी आ गए हैं, कोई दुपेड़ा लाता है, कोई नारियल लाता है। कहा था पूरा समझाओ, तो मैंने उनको ये समझाया। मैंने कहा इस तरह से कलश सिर पर होता है, दोनों हाथ से कलश को पकड़े रहते हैं और फिर पानी हिलता है तो पानी गिरता है। उनका साहब सीधी सी बात है, बॉडी की बनावट में हाथ को नीचे रखना एक नॉर्मल बॉडी का काम होता है। जब आप कलश के लिए हाथ को ऊपर उठा लेते हो तो हाथ का अंदर खून का सर्कुलेशन कम पड़ जाता है और वो हाथ की जगह सिर में चढ़ना शुरू हो जाता है। सिर गर्म होता है, उसकी संतुलन बिगड़ता है और वो हिलना शुरू होता है ताकि ठंडा हो। कुछ पानी गिरता है तो और अच्छा लगता है और इस प्रकार ये हिलना शुरू होता है। अरे मैंने कहा, भाई ये तो सही है, पर इसको बंद कैसे करें? कहा, आप ये कलश यात्रा बंद कर दो। मैंने कहा, वो थोड़ी होती है भैया। मैंने और कोई तरीका बताओ। तो एक डॉक्टर ने कहा, साहब यूँ करो, उनको लेडीज़ को समझाओ कि आप दोनों हाथ एक साथ कलश पे नहीं रखें। एक हाथ थक जाए तो उसको बदल के दूसरे पे कर लें, दूसरे को बदल जाए तो पहले पे कर लें। मैंने कहा इतना ही हाँ साहब। इसके बाद जहाँ जहाँ शोभा यात्रा हुई और किसी माता बहन ने माथा हिलाना शुरू किया तो मैं दे पाता था कि वो दोनों हाथ ऊपर हैं। अपने पास खड़े किसी व्यक्ति को कहता, किसी बुज़ुर्ग महिला को कहो कि उस जाके उनको समझाए कि एक हाथ नीचे कर लो। बड़ी मुश्किल से वो महिला मानती और हाथ नीचे हो जाती। कई फ़ंक्शन होते, उसके फ़ंक्शन के पहले ही मैं सबको वॉलंटियर्स को कह देता, भाई सब महिलाओं को समझा दो कि दोनों हाथ एक साथ ऊपर नहीं रखने हैं, ये अपने धर्म के विरुद्ध है। और एक एक हाथ बारी बारी से चलाओ। वो 2002 और अब 2019 में बैठे हैं। उसके बाद सारे माथे हिलने सब बंद बड़े बड़े लंबे लंबे जुलूस निकले। बाली में अभी साढ़े चार घंटे का, साढ़े सात घंटे का था। लिंगराजपुरम में साढ़े चार घंटे का, इसी तरह से मोहम्मद अली में चार घंटे का, पर किसी का माथा नहीं हिला। इसमें मैं ये देखता हूँ कि अगर ये इंसिडेंट वहाँ नहीं होता और मैं उस टाइम मंत्री नहीं होता तो आज तक ये जो अंधविश्वास है कि माता जी का प्रवेश होता है और माता जी प्रवेश होकर और चमत्कार दिखाते हैं, उस अंधविश्वास को मिटाने का कोई रास्ता नहीं मिलता। तो अपने आप कोई मौके आते हैं जब अपने आप को शिक्षा भी मिलती है, सीखने को मिलता है और उसे सुधार करने को भी मौका मिलता है।